टारगेट विद Alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं पंडित अमरेश भट्ट आप सभी छात्र छात्राओं का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। इसके पहले आप लोग देखे होंगे जो UPTET में मैंने पढ़ाया, आप लोगों के सामने जो प्रस्तुत हुआ वह रस को लेकर के प्रस्तुत हुआ था और रस के बारे में ओवरऑल मैंने पढ़ाया, इसके बारे में बताया कि रस क्या होता है, कितने प्रकार का होता है, कौन-कौन किसने क्या-क्या रस के बारे में कहा आदि बारे में मैंने आपको एक वर्णन दिया था, एक ओवरऑल आपको व्यू दिया था। मैंने ये सोचा कि अगला जो टॉपिक होगा मेरा इसी रस से संबंधित होगा, लेकिन मैं ये सोचा कि रस के पार्ट न पढ़ाया जाए बल्कि एक कोई नया टॉपिक पढ़ा दिया जाए। चूंकि रस को मैंने ओवरऑल व्यू दिया, अब एक नए टॉपिक का कुछ व्यू देता हूं, उसके बाद हम लोग क्लास में डिटेल से पढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा। इसलिए मैं एक नया टॉपिक, और वो भी ऐसा टॉपिक, महत्वपूर्ण टॉपिक जो प्रायः कम जो है यह पब्लिश होता है, वह टॉपिक होता है मुहावरा एवं लोकोक्ति। तो आज हम मुहावरे पर बात करेंगे, आज लोकोक्ति पर बात नहीं करेंगे, आज मुहावरे पर, इसके बाद हम लोकोक्ति पर बात करेंगे। देखिए मुहावरा क्या होता है इसको पहले हम लोग जानें। मुहावरा जो होता है, अगर आप देखेंगे ये किस भाषा का शब्द है मुहावरा। मुहावरा मूलतः जो है अरबी भाषा का शब्द है। मुहावरा किस भाषा का? अरबी भाषा का मुहाविर शब्द है। कौन सा? मुहाविर शब्द है। और इस मुहाविर शब्द से, यही अरबी भाषा का शब्द जब उर्दू में आता है तो इसे हम क्या कहते हैं? मुहाविरा कहते हैं, मुहाविरा कहते हैं। और यही मुहाविरा हिंदी में क्या हो जाता है? मुहावरा हो जाता है। हिंदी में क्या? मुहावरा हो जाता है। और संस्कृत में इसे, संस्कृत में इसे जो है रूढ़ोक्ति के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? रूढ़ोक्ति के नाम से जाना जाता है। ऐसी उक्तियां जो रूढ़ हो गई हैं, मैं जब बताऊंगा रूढ़ क्या होते हैं, योग रूढ़ क्या होते हैं, यौगिक यौगिक शब्द क्या होते हैं, वहां पर मैं आपसे जब क्लास लूंगा तो डिस्कशन करूंगा। यहां पर आपको इस ये एक क्रमिक विकास कहिए या क्रम, भिन्न भिन्न भाषाओं में अलग अलग नाम होते हैं, विकास नहीं बल्कि नाम कहिए।
नाम तो अलग हो सकते हैं, लेकिन काम एक ही है। जो यहाँ पर मुहावरा अर्थ देगा, वही मुहावरा अर्थ देगा, वही रूढ़ोक्ति देगा, वही मुहाविर होगा। यानी कोई अंतर नहीं है, अलग-अलग केवल नाम हो जाते हैं। ये जो मुहावरा है या जो मुहाविर शब्द है, मुहाविर अरबी का मुहाविर का अर्थ क्या होता है? अरबी के मुहाविर का अर्थ क्या होता है? वार्तालाप की विशेष शैली। क्या होता है? वार्तालाप की विशेष शैली। अब वार्तालाप की विशेष शैली क्या होती है? यानी हम जो आपस में बात करते हैं, विशेष शैली वार्तालाप की। हमारी एक तो बातचीत होती है, आप हमसे बात करते हैं, मैं आपसे बात करता हूं, एक तो एक सामान्य बात हुआ। लेकिन ये कह रहे हैं कि वार्तालाप की कोई विशेष शैली है, तो ये विशेष शैली क्या है? बातचीत की विशेष शैली क्या है? बातचीत की विशेष शैली वह होती है कि अगर हम कोई बात करते हैं तो उसका सामान्य अर्थ न निकालकर कोई विशेष अर्थ निकाला जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? मुहावरा कहते हैं। तो अगर हम परिभाषाओं पर बात करें तो परिभाषाएँ क्या निकल करके सामने आती हैं? परिभाषाएँ अगर हम देखें तो ऐसा कह सकते हैं, ऐसा वाक्यांश, क्या लिख सकते हैं? ऐसा वाक्यांश जो, ऐसा वाक्यांश जो सामान्य अर्थ का बोध न कराकर, किसका? सामान्य अर्थ का, सामान्य अर्थ का बोध न कराकर, बोध न कराकर किसी विशेष अर्थ का बोध कराता है तो उसे हम मुहावरा कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? मुहावरा कहते हैं। ठीक है, तो ये परिभाषा ही कह रहा है कि ये सामान्य अर्थ का बोध न करावे तो वह विशेष अर्थ का बोध कराएगा, तो वहाँ पर मुहावरा होगा। मुहावराओं का जो प्रयोग होता है वह वाक्य के अंतर्गत होता है। मुहावराओं का प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं होता है। यानी जब कोई वाक्य हम बोल रहे हैं, उस वाक्य के अंतर्गत हम मुहावराओं का प्रयोग कर देते हैं, तो मुहावराओं के प्रयोग से भाषा जो है वो गांधीर्य हो जाती है। भाषा में क्या हो जाता है? सुदृढ़ता आ जाती है, भाषा की उच्चता हो जाती है, भाषा में वह प्रबलता आ जाती है कि लोगों को आकर्षित कर लेती है, भाषा में तारत्व हो जाता है। तो ये क्या है? ये मुहावराओं की विशेषता है कि अगर मुहावरा हम साथ-साथ अगर मुहावरा बोलते हैं, अगर वाक्य हम कोई वार्तालाप कर रहे हैं, अगर मान लीजिए सामा आप सामान्यतः आप लोग बोलचाल में कह देते हैं, कोई बहुत ज़्यादा अगर खाना खाता है, बहुत ज़्यादा वो भोजन करता है, उसको एक पूड़ी या दो पूड़ी उसके सामने आ गई या कोई थोड़ी सी, तो कहते हैं अरे क्या लाए हो, तो ऊँट के मुँह में जीरा है। तो आप क्या है, सामान्य सी बातें आप कह देते हैं। तो यहाँ पर जो है हम क्या करते हैं कि ये मुहावराओं के प्रयोग से कम शब्दों में अधिक से अधिक हम अपनी बात को रखने का प्रयास कर देते हैं, ये भी होता है। और वो बात अधिक से अधिक शब्दों में, यानी अधिक से अधिक रखने का ही प्रयास नहीं होता, उस बात में वज़न हो जाता है, उस बा, उस बात में साहित्य का पुट हो जाता है। तो आपको लगता है कि नहीं इनको नॉलेज है या इनको ज्ञान है, तो आपके बात में एक वज़न होता है, आपके बात की गंभीरता को समझा जाता है। इसे ही हम मुहावरा, जैसे आप सामान्यतः ये कोई फिक्स नहीं है, हंड्रेड परसेंट नहीं है, लेकिन सामान्यतः मुहावरा जो होते हैं यह इनके अर्थ को क्या करना पड़ता है, निकालना पड़ता है। यानी मुहावराओं के अर्थ को क्या करना पड़ता है, निकालना पड़ता है। जबकि लोकोक्ति में ऐसी कोई बात नहीं होती। मुहावरा वाक्यांश होते हैं, यानी छोटे कोई वाक्य के अंतर्गत एक अंश होता है। ये ये मुहावराओं की विशेषता होती है। मुहावरा की एक सबसे बड़ी विशेषता होती है, लेकिन ये कोई रिटर्न वर्क नहीं है कि नहीं हंड्रेड परसेंट ही है, लेकिन 99 परसेंट लगभग लागू होता है मुहावराओं पर। मुहावराओं के अंत में क्या आता है, ना आता है। क्या आएगा, ना आएगा। तो मुहावरा के अंत में आपको ना आएगा, तो ऐसा भी आप पहचान सकते हैं। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि नहीं भी आ सकता है। तो हम आज जो है कुछ मुहावराओं पर हम बात करते हैं। तो मुहावराओं को हम देखते हैं कि और उसके आपसे जो विकल्प, हमेशा मेरा अपना मानना है कि मुहावरा और लोकोक्तियाँ कभी ये रटने की विषय वस्तु नहीं है। मैं कल इसके बाद लोकोक्ति पढ़ाऊँगा, आज मुहावरा पढ़ा रहा हूँ। मुहावरे के कुछ क्वेश्चंस हम करवाएँगे अभी। तो आप देखिएगा कि आप स्वयं से लोकोक्तियाँ कैसे आसानी से निकल जाती हैं। आपको बहुत इसमें लोग रटते हैं। मेरा अपना मानना है कि अगर समझ पैदा हो जाए तो संभवतः यह रटने की वस्तु, विषय वस्तु नहीं है। तो हम कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं, कराते हैं और उस पर देखते हैं कि आप कितना इस पर आपका कमेंट आता है या कितना ये सही है कि नहीं है। मेरा ऐसा कोई ऐसा अपना मानना नहीं है।
कि नहीं, मैं जो पढ़ा रहा हूँ ये तो सही है, बात सही है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन आपको कितना ग्राह्य हो रहा है ये बात भी निर्भर होनी चाहिए। अगर ये तारतम्यता, शिक्षक का पढ़ाना और छात्र का ग्रहण होना, दोनों अगर साथ-साथ हो तब तो मजा है। हम जो पढ़ावें वह आपको समझ में ना आवे, वह ऊपर से गुजर जाए, तो ये जो है कोई मतलब नहीं होता है। तो यानी हम कैसे जानते हैं? आपके उत्तरों से जानते हैं, आपके द्वारा दिए गए जो आप सांचारिक रूप से अपनी बात कहते हैं उससे हम जानते हैं। तो आइए चलते हैं, हम कुछ क्वेश्चनों को देखते हैं कि विशेष अर्थ का कैसे प्रयोग हो रहा है, कैसे सामान्य अर्थ का प्रयोग नहीं हो रहा है। अगर मान लीजिए जैसे एक क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कह रहा है नाक का बाल होना, नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ क्या है। देखिए ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं और कहां पूछा गया है, UPTET 2014 फर्स्ट पेपर में पूछा गया। कहीं ना कहीं ये प्रश्न, जितने मैं प्रश्न लिया हूं आज के सेशन में, वो सभी कहीं ना कहीं से आए हुए प्रश्न ही हैं। तो आइए देखा जाता है, इससे आपको भी आसानी होगी कि हाँ ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं और हम उत्तर कैसे। नाक का बाल होना मुहावरे का क्या अर्थ है, इसमें दिया है अधिक समीप होना, कष्ट देना, अधिक प्रिय होना, पालतू होना। ठीक है, नाक का बाल होना आप कभी देखेगा, एक आपके सर का बाल होता है, एक आपके नाक का बाल होता है। बाल भिन्न भिन्न स्थानों पर होते हैं, लेकिन अगर नाक के बाल को कभी आप प्रयास करिएगा कि नाक का जो बाल है इसको, जैसे इस सर का जो बाल है इसको ऐसे निकाल दीजिएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं, हो सकता है दो चार एक निकल जाए, लेकिन नाक के बाल को खींचिएगा तो नाक के बाल को जब खींचेंगे तो आंखों से अश्रुधारा निकल जाएगी, कष्ट होगा। तो आ, क्यों कष्ट होगा? क्योंकि यह प्रिय जो है, प्रिय का बिछड़ना और अप्रिय का मिलना भी कष्टकारक होता है। जब अपना प्रिय बिछड़ता है ना तब भी कष्ट होता है। तो यानी यह कहीं न कहीं मुझे अत्यधिक प्रिय है तभी यह मुझे कष्ट दे रहा है। तो नाक का बाल होना अर्थात क्या हो जाएगा, अधिक प्रिय होना।
आंसर क्या आपका लग जाएगा? अधिक प्रिय होना। ठीक, अधिक समीप होना नहीं होगा, कष्ट देना नहीं होगा, पालतू होना नहीं होगा, अत्यधिक प्रिय होना। यानी ये जो है प्रिय है तभी हम ऐसा काम कह रहे हैं, तभी आँसू निकल रहे हैं, ऐसा नहीं है। यानी इसका उत्तर सी हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन क्या कहते हैं? क्वेश्चन कहते हैं कान, कान का कच्चा होने का अर्थ क्या है, यानी कान का कच्चा होना। यह भी UPTET 2011 में फर्स्ट पेपर में पूछा गया है। कहीं ना कहीं यह क्वेश्चन मैंने बताया आए हुए हैं। कान का कच्चा होना, ये इसका अर्थ क्या होगा? कान का कच्चा होना, कान का कच्चा होना यानी कम सुनना, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। दूसरे की बात मानना, ऐसा कुछ भी नहीं है कि दूसरे की आप बात मान लेते हैं, कान के कच्चे हैं। कान, कान का कमजोर होना, मैंने कहा कान का कच्चा होना यानी कान का कच्चा होना किसी भी बात पर आप विश्वास, तुरंत विश्वास कर ले रहे हैं, इसलिए कच्चा है, पके नहीं है। पके कच्चे होने का मतलब कहते हैं, आप सामान्य रूप में कहते हैं कि अभी ये बालक है, अभी इसकी उम्र कच्ची है, ये कहीं बहक सकता है, कहीं बहक सकता मतलब यह है किसी पर विश्वास कर सकता है। और जब आप प्रौढ़ हो जाते हैं, जब आप अनुभव ले लेते हैं, तो यूँ ही आप नहीं डगमगाते हैं। तो कान का कच्चा है यानी ये किसी भी बात पर विश्वास कर ले रहा है, किसी बात मतलब सुनी हुई बात पर, तो जैसा ऑप्शन है तो सुनी बात पर क्या कर ले रहे हैं आप, विश्वास कर रहे हैं। जो आज यहाँ सुने तो उसकी बात पर विश्वास कर ले रहे हैं, कल कोई और कहा उसकी बात पर विश्वास कर ले रहे हैं, यानी आप कान के कच्चे हैं, आप उसको परख नहीं रहे हैं। तो स्वयं से इसको निकालने का अगर प्रयास करेंगे तो संभवतः यह प्रश्न जो है कभी आपको दिक्कत नहीं देगा, कभी आपको निराश नहीं करेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, आँख का काजल चुराना, मुहावरे, आँख के, आँख का काजल मुहावरे का अर्थ बताइए। ठीक है, आपको आँख का काजल चुहा, चुराना, यह आश्रम पद्धति प्रवक्ता में पूछा गया है 2009 में। ठीक है, आँख का काजल चुराना, अगर आँख में काजल लगाए हुए हैं और इसी को कोई क्या कर ले रहा है, चुरा ले रहा है, कितना साफगोई से बात हो रही है। आप सामने या पास की वस्तु चुरा लेना, चलिए। आँख में लगाने वाले काजल की चोरी, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सामान्य अर्थ का बोध कर रहा है। आँख में काजल जो लगाए हैं उसकी चोरी, ऐसा कुछ नहीं। मामूली वस्तु की चोरी, ये भी कोई मतलब नहीं निकलता है। असंभव प्रकार की चोरी का प्रयत्न करना, ये भी कोई बात नहीं है। सामने या पास की वस्तु चुरा लेना, यानी आँख का काजल चुराना, आप अगर कोई हमारे आँख का काजल चुराना मतलब ये तो हमारे सामने एकदम प्रत्यक्ष है ना, और इसी को क्या कर लेना है, आप चोरी कर रहे हैं, कितनी साफगोई से आप चोरी कर रहे हैं। तो यानी आप जो है यहाँ पर आँख का काजल आप चुरा ले रहे हैं। तो इसको आप ये देखेंगे कि कितनी साफगोई से आप यहाँ पर चोरी कर ले रहे हैं, आँख का काजल चुराना। ठीक, आगे चलते हैं। गूलर का फूल होना, गूलर का फूल होना, गूलर का फूल होना मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। ये जीआईसी प्रवक्ता में पूछा गया है 2012। ठीक, गूलर का फूल होना, लाल पीला होना, ये कोई बात ही नहीं है। अत्यधिक सुंदर होना, गूलर का फूल आप देखे ही नहीं होंगे। विवर्ण होना, यानी विवर्ण मतलब होला चेहरे की रंगत बदल जाना, ऐसा भी नहीं है। गूलर का फूल होना, दुर्लभ होना, गूलर का लोग कहते हैं, सामान्य बात में कहते हैं, अगर आप किसी के पास बहुत ज्यादा दिनों बाद जाते हैं तो आप जो है क्या कहते हैं कि अरे ऐसा लग रहा है कि आप गूलर के फूल हो गए हैं, यानी दुर्लभ बस बहुत दिनों बाद दिखाई दे रहे हैं। तो क्या है गूलर का फूल होना? या मैंने कहा कि ये जो मुहावरे होते, मुहावरे जो होते हैं यह बीच में वाक्यगत होते हैं, वाक्यों के बीच में प्रयोग कर दिए जाते हैं। हम कोई बात करते हैं उसको प्रमाणित करने के लिए या कुछ कहने के लिए तो क्या करते हैं, मुहावराओं का प्रयोग कर देते हैं। तो दुर्लभ होना, गूलर का फूल होना। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना, क्या बात है। अपने मुंह यानी अब आपका ही मुंह है, मियां मिट्ठू बनना और मीठा बन रहे हैं, अपने मुंह को अपने मीठा बन रहे हैं। अपनी बातें छिपाना कुछ भी नहीं, जब मियां मिट्ठू बन रहे हैं तो कैसे बात छिपाएंगे। अपनी अनिंदा स्वयं करना कैसे, मिट्ठू बन रहे हैं तो अनिंदा नहीं होगी। अपनी चर्चा करना, चर्चा तो कर ही रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं कि अपनी चर्चा ही नहीं करना, बल्कि क्या है, अपनी प्रशंसा कर रहे हैं स्वयं ही, तो अपनी प्रशंसा स्वयं करना।
ये एक मेरा अपना मानना है कि कभी-कभी मैंने देखा है कि दो प्रायः लोग ऐसे होते हैं कि यह अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना, इसकी ज्यादातर मैं शिकार देखता हूं। कौन-कौन से लोग? दो लोग होते हैं। ऐसे होने के लिए बहुत सारे लोग होते हैं, लेकिन मैंने ये देखा कि पहला वह नेता होता है, राजनीतिक रूप से क्या होता है, नेता होता है। वह अपनी प्रशंसा एक नंबर पे ये चलता है, ये बाजी मार लेता है। दूसरे नंबर पे कौन अपनी प्रशंसा करता है, स्वयं अपनी प्रशंसा करता है, वो होते हैं कोचिंग के शिक्षक। कोचिंग के शिक्षक यानी जो कोचिंग पढ़ा रहे हैं वो शिक्षक होते हैं। डायरेक्टर कह लीजिए या शिक्षक कह लीजिए, जो कह लीजिए, डायरेक्टर कम शिक्षक ज्यादा, क्योंकि शिक्षक ही आपसे रूबरू होता है। तो शिक्षक अपनी प्रशंसा स्वयं करता और इतनी प्रशंसा करता कि मैं जो पढ़ा दूंगा वो कहीं मिलने वाला नहीं है। ब्रह्मांड में यही बात सिर्फ आपके लिए वो लेकर के आया है और कहीं वो देने वाला नहीं है। ऐसा लग रहा है कि वो नए शब्दों का निर्माण कोई कर दिया है। भी हम जो भी पढ़ा रहे हैं बड़ी साफगोई से स्वीकारोक्ति होनी चाहिए। सभी बातें लिखी हुई हैं, यहां सिर्फ हम प्रस्तुतिकरण कैसे कर रहे हैं, ये प्रस्तुतिकरण मेन होता है और कुछ नहीं है। पढ़ाने के लिए सब लोग, लेकिन हमारा प्रस्तुतिकरण है। वही आपको चावल है, वही आपका दाल है, वही रोटी है, वही सब्जी है, प्रस्तुतिकरण कैसे हो रहा है, ये प्रस्तुतिकरण मायने रखता है। किसी के प्रस्तुतिकरण अच्छा लगता है, किसी का प्रस्तुतिकरण नहीं अच्छा लगता है। कोई दाल चावल एक ही में रख देगा, रोटी उसके ऊपर रख देगा, सब्जी बगल में रख देगा। कोई दाल चावल एक साथ रखेगा, रोटी अलग देगा, सब्जी एक में कर देगा। कोई दाल चावल रोटी सब्जी अलग अलग देगा, कटोरी में सजा करके देगा। तो प्रस्तुतिकरण मेन होता है और नहीं कुछ नहीं है। तो अपनी प्रशंसा स्वयं करना, मैं जो हिंदी का, मैं जो हिंदी का सर्वस्व हूं, महाराजा धीराज, देवपुत्र शाही न शाहानुशाही, मैं अपने आप को सारी विभूतियां अपने आप सर्वस्व लगा लूं, ये अच्छी चीज नहीं है, किसी के लिए भी अच्छी चीज नहीं है। तो अपनी प्रशंसा यानी अपनी तारीफ स्वयं करना क्या है, अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना। चलिए अगले पर चलते हैं, अगले मुहावरे को देखते हैं। कह रहा है कि डॉट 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 हो क्या, किसी बात पर तो दृढ़ रहो, यानी डॉट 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 में आपको भरना है, हो क्या किसी बात पर। ये केवीएस यानी प्रवक्ता में पूछा गया है 2018 में। नेचर कई हो सकते हैं पूछने के।
किसी बात पर दृढ़ रहो, रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त मुहावरा होगा। मोटी अक्ल का हो क्या? किसी बात पर दृढ़ हो? नहीं। सोने पर सुहागा? नहीं। पत्थर की लकीर हो, किसी बात पर तो दृढ़ रहो, यह मूल यहाँ पर देखेगा। किसी बात पर दृढ़ हो, पत्थर की लकीर नहीं, सोने पर सुहागा नहीं, मोटी अक्ल नहीं। बेपेदी का लोटा, कहते हैं बेपेदी का लोटा हो क्या, या थाली का बैगन हो क्या? तो बेपेदी का लोटा यानी किसी बात पर तो दृढ़ रहो, बिना किसी बात पर दृढ़ न रहना, बेपेदी का लोटा। तो बेपेदी का लोटा हो क्या, किसी बात पर तो दृढ़ रहो। तो बेपेदी का लोटा बिना पेदी, यानी जो रखने वाला है नीचे वाला वो नहीं है, तो वो नहीं है तो लोटा क्या करेगा, यह हमेशा यह घूमेगा। लेकिन अगर पेदी है तो एक जगह अस्थाई हो जाएगा। यानी किसी बात पर दृढ़ न रहना, बेपेदी का लोटा। ठीक है, तो यानी यहाँ पर डॉट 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 में ये आपका डी ऑप्शन भर दिया जाएगा। <coughs> चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन क्या कहते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहे हैं पारा उतरना मुहावरे का अर्थ। ए एच टी ई टी यानी हरियाणा टेट में पूछा गया है, 2013 में पूछा गया है। <coughs> पारा उतरना मुहावरे का अर्थ। पारा उतरना कहते हैं कि अपना पारा थोड़ा सा कम करिए, पारा उतारिए, यानी तापमान कम होना, ऐसा कुछ भी नहीं है। सर्दी पड़ना होगा ही नहीं, बुखार उतरना नहीं। पारा कम करना विशेष अर्थ क्या, क्रोध कम होना। कहते हैं ना अपने क्रोध को जरा कम करिए, पारा को उतारिए, ज्यादा पारा आपका चढ़ गया है, मतलब जो बहुत ज्यादा क्रोध हो गया है, कहते हैं ना। तो पारा उतरना यानी क्रोध कम होना, यह क्या होता है, पारा उतरना, क्रोध कम होना। सामान्यीकरण में विशेषीकृत के रूप में सामान्यीकरण करेंगे तो संभवतः आपको कभी क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे। यहां देखें, शैतान की आंत, इस मुहावरे का उपयुक्त अर्थ क्या है? यह यूपी ट्रिपल एस सी अमीन परीक्षा 2016 में यह पूछा गया है। शैतान की आंत होना यह पूछा गया है। शैतान ही है तो शैतान है तो शैतान की आंत है, तो शैतान वैसे भी कोई छोटा मोटा तो होता नहीं होता है। शैतान का नाम लेते ही एक आपको इमेज बन जाती है कि क्या है शैतान। अत्यंत धूर्त व्यक्ति ये हो ही नहीं सकता है कि अत्यंत धूर्त, शैतान की आंत कैसे धूर्त व्यक्ति होगा। अत्यंत लाभदायक हो ही नहीं सकता है। अत्यंत नगण्य वस्तु ये हो ही नहीं सकता है। शैतान है तो नगण्य कैसे होगा? तो होगा बहुत लंबी वस्तु, शैतान की आंत।
बहुत लंबी वस्तु, ठीक है, यानी शैतान की आंत होना बहुत लंबी वस्तु होना। जब शैतान है, मानव नहीं है, तो उसकी आंत है तो बहुत लंबा होगा। कहते हैं शैतान हो क्या, शैतान मतलब एक प्रकार से बृहदाकार्य रूप हो जाना, तो बहुत लंबी वस्तु होता है शैतान की आंत होना। जितना आप काम करेंगे कम ही रहेगा। हाथ को हाथ न सूझना, हाथ को हाथ न सूझना का अर्थ क्या होगा? ये राजस्थान बीएड में पूछा गया है 2008 में। हाथ को हाथ न सूझना, हाथ को हाथ न सूझना, यानी एक जो हाथ है इसको दूसरा हाथ नहीं दिखाई दे रहा है। क्यों नहीं दिखाई दे रहा है? भ्रम में पढ़ेंगे तो आपको दिखाई देगा, भ्रम में पढ़ेंगे तो दिखाई देगा, यानी ये खत्म। खोए रहना, ऐसा कुछ भी खोलेंगे तभी भी हाथ को हाथ तो सूझेगा, हाथ को हाथ न सूझना है। चोट लगना, ऐसा कुछ भी नहीं है, दिखेगा। घना अंधेरा, हाथ को, ये हाथ आपका ही दिखे ना, अपनी आँखों से ये हाथ ना दिखे, क्यों ना दिखे? घना अंधेरा है तभी तो नहीं दिखेगा। आप जानते तो हैं मेरा हाथ है, लेकिन आपको दिख ही नहीं रहा है कि ये मेरा हाथ जो है कहाँ पर है। इधर आप अपने से जान लेंगे, लेकिन ये आँखों से देख नहीं पाएँगे कि यहाँ पर है। ठीक है, तो हाथ को हाथ न सूझना, घना अंधेरा होना। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर दस। दस क्या कहते हैं? उन्नीस बीस होना, आसान सा है। बीएड परीक्षा 2004 में यह पूछा गया है, उन्नीस बीस होना। बहुत अंत भाग जाना नहीं, बिसाब जोड़ना नहीं, बहुत अंतर होना नहीं, उन्नीस बीस है तो बहुत कम अंतर। आंसर क्या हो जाएगा? बहुत कम अंतर, उन्नीस बीस होना। तो यानी ये बहुत कम अंतर उन्नीस बीस होना। आप लोग कहते हैं नौ दस होना या उन्नीस बीस होना, बहुत मामूली अंतर। भीगी बिल्ली का अभिप्राय, भीगी बिल्ली होना का अभिप्राय है, भीगी बिल्ली, भीग जाना ऐसा कुछ भी नहीं है। भीगी बिल्ली है, लोग कहते हैं भीगी बिल्ली बनी हो क्या, बिल्ली का आवाज निकालना ऐसा कुछ भी नहीं है। सर्दी लग जाना ये भी नहीं है, तो क्या डर जाना। कहते हैं कि भीगी बिल्ली हो गए क्या, यानी डर गए हो क्या, कहते हैं भीगी बिल्ली जैसी बैठा है, डर करके बैठा हुआ है। सामान्य बोलचाल में आप बोलते हैं, तो इसी को थोड़ा सा निकाल दीजिए ना, अर्थ निकाल लीजिए अपने आप सामान्य। जब इसको निकाल लेंगे तो आपको अर्थ एकदम एग्जैक्ट आ जाएगा और रटने की कोई बात नहीं होगी। नहीं तो आप रटने लगेंगे तो कितने रटेंगे भाई।
रटते रटते आप थक जाएँगे। कागज़ी घोड़े दौड़ना, मुहावरे का अर्थ बताइए। पीजीटी परीक्षा 2009 ये पीजीटी में पूछा गया है। कागज़ी घोड़े दौड़ना मुहावरे का अर्थ, कागज़ी घोड़े। तो कागज़ी घोड़े दौड़ना यानी हम क्या कर रहे हैं? आप नकली घोड़े दौड़ना, कागज़ी घोड़े दौड़ा रहे हैं तो नकली घोड़ा खत्म करिए, ठीक है? कागज़ी घोड़े दौड़ना, बहुत परिश्रम ये भी नहीं हो रहा है, जाँच पड़ताल करना ये भी नहीं होगा, तो क्या होगा? व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना, कागज़ी घोड़े दौड़ाना यानी व्यर्थ की लिखा पढ़ी, बिना काम का आप काम करें, क्योंकि कागज़ी घोड़ा दौड़ेगा नहीं, तो जो हम काम कर रहे हैं वो बिना काम का कर रहे हैं, व्यर्थ कर रहे हैं। तो व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना क्या होता है? कागज़ी घोड़े दौड़ना होता है, ठीक है। यहाँ पर माथा ठनकना, क्या बात है, माथा ठनकना, आपका माथा ठनक गया, भयभीत हो गए, माथा ठकना ठनकना नहीं, माथा कहते हैं मेरा माथा ठनका, तो मेरा माथा ठनका क्या, हिम्मत आ गया? नहीं। क्रोध आ गया? नहीं। अनिष्ट की आशंका, माथा ठनका कि मेरा माथा ठनका कि कहीं ऐसा ना काम हो जाए, अगर उसने मुझसे यह बात किया तब तक मेरा माथा ठनका हो, ये मेरे पीछे कुछ साजिश कर रहा है, यानी अनिष्ट की आशंका, माथा ठनकना, ऐसा आप माथा ठनकना। यहां देखिए, दुखी सुदामा को द्वारिका में आया देख श्री कृष्ण ने उन्हें डॉट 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 रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त मुहावरे का चयन कीजिए। दुखी सुदामा को द्वारका में आया देख श्री कृष्ण ने उन्हें रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त रेलवे परीक्षा 2001। तो अब आया देख श्री कृष्ण ने उन्हें क्या किया? ईद का चाँद बनाया, ऐसा है नहीं। तारे तोड़कर ला दिए, ऐसा भी कुछ नहीं मिला। छाती से लगा कर रखा, यह भी नहीं है कि परमानेंट लगाए ही रहे। सिर आँखों पर बिठाया, सम्मान दिया, क्या बात है। द्वारिका से श्री कृष्ण ने उन्हें सिर आँखों पर बिठाया, अत्यधिक सम्मान दिया, ठीक है। यानी आपको एकदम पलकों पर बिठाए रखना, अत्यधिक सम्मान देना आपको, तो क्या होता है? सिर आँखों पर बिठाना, यानी इस डॉट में क्या पहुँच जाएगा? ये ऑप्शन डी भर दिया जाएगा।
चलिए अगले देखते हैं, अगला क्या होता है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। बीरू और जय में चोली दामन का साथ है, रेखांकित मुहावरे का अर्थ बताइए। बीरू और जय में चोली दामन, अच्छा तो बीरू और जय में चोली दामन का साथ है, रेखांकित मुहावरे का अर्थ बताइए। चो, चोली दामन का साथ, ठीक है, चोली दामन का साथ होना, या अंडरलाइन कर दीजिए, है नहीं। वीरू और जय में चोरी चोली दामन का साथ है, चोली और दामन मुहावरे का अर्थ है चोली दामन, ठीक है। तो एक दूसरे पर निर्भरता है, ऐसा है, एक दूसरे से शत्रुता है, चोली दामन का संबंध तो नहीं है। एक दूसरे से मित्रता है, तो यहां एक दूसरे से स्पर्धा, ये भी तो दो खत्म हो गए। अब क्या है, एक दूसरे पर निर्भरता है और एक दूसरे से मित्रता। चोली दामन का साथ क्या होता है, एक दूसरे से मित्रता होती है, यही हमारा चोली दामन का साथ होता है। तो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, आइए देखिए। बीरू और जय में चोली दामन का साथ है, रेखांकित मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। तो यहां बीरू और जय में चोली दामन है, चोली दामन का साथ रेखांकित मुहावरे का अर्थ बताना है आपको। तो क्या होगा, एक दूसरे पर स्पर्धा, ये तो होगा नहीं। एक दूसरे से मित्रता, चोली दामन का साथ है। एक दूसरे से शत्रुता नहीं, एक दूसरे पर निर्भरता, चोली दामन का हमारा साथ है, एक दूसरे पर हम लोग क्या हैं, निर्भर हैं, तो वही हमारा चोली दामन का संबंध होता है, एक दूसरे पर हम लोग निर्भर हैं, ठीक है। यानी ये अब हो जाते हैं समाप्त, यानी यहीं से हमारा क्या होता है ये क्वेश्चन। और मैं वैसा कुछ भी नहीं, मैं बस इतना बताने का आपको प्रयास किया कि आप स्वयं से मुहावरा भी निकाल सकते हैं, रट नहीं, रटना नहीं है, आप निकालना जान लीजिए। अगर निकालना आप जान लेते हैं तो आपको रटने की कला कम हो जाती है, यानी कम रट पाते हैं। नहीं तो कितने मुहावरों को रटेंगे, रोज नए नए मुहावरे रहे का मतलब इतने मुहावरे हैं और सारे मुहावरे पूछे जा रहे हैं। तो पहली बात, आए हुए मुहावरों के साथ साथ नए मुहावरे आप जब समझने का प्रयास करेंगे तो आप देखेंगे, अब जब निकालने लगेंगे तो देखेंगे आसान हो जाएगा, आपको रटना नहीं पड़ेगा। मेरा सिर्फ ये बताने का आज का उद्देश्य था कि आप रटिए मत बल्कि समझिए, और समझ लेते हैं तो ये ताउम्र आपके साथ रहता है, रटना कोई इसका विकल्प नहीं होता है, ठीक है।
तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। कल पुनः जो है हमारी मुलाकात होती है, इसी का जो एक पार्ट है लोकोक्तियां, उसके बारे में थोड़ा सा हम बात करेंगे और पुनः उसके बारे में हम बात करके बताएंगे। तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं और धन्यवाद। जय हिंद।